सो हेलो फ्रेंड्स, फिर से एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी को यह बताऊंगा कि दोस्तों अगर आप meesho ऐप से कोई भी सामान या प्रोडक्ट को ऑर्डर करते हैं दोस्तों, आपका किया हुआ ऑर्डर आपके हाथ में मिल चुका है, बट आपका वो जो सामान है आपको पसंद नहीं है, या तो साइज छोटा हो रहा है, या तो फिर कुछ टूटा फूटा है, या तो आपको कुछ भी पसंद नहीं आ रहा है, तो आप उसे एक्सचेंज या तो return kaise kare सकते हैं। सो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को स्टार्ट में छोटी सी रिक्वेस्ट, हमारे वीडियो को लाइक नहीं की दोस्तों फटाफट हमारे वीडियो को एक लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में दिए गए बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिए। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर आपके meesho ऐप से कोई भी सामान या प्रोडक्ट को एक्सचेंज या और return करने के लिए आप सभी को अपने फ़ोन में meesho ऐप को ओपन कर लेना है। तो फाइनली दोस्तों आप देख सकते हो कि हमारा meesho ऐप है ये ओपन होने के लिए तैयार है। जब तक इसे ओपन भी होने देते हैं तो ओपन होने के बाद दोस्तों आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिख जाता है। तो आप सभी को बीच में दिख रहा होगा कुछ इस तरह का इंटरफेस आए तो नो थैंक्स कर देना। बीच में दिख रहा होगा ऑर्डर्स, तो आप सभी को ऑर्डर्स वाले लोगों पर क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिख जाता है। तो आप सभी को नीचे स्क्रॉल करना है, तो आपका जो भी सामान या प्रोडक्ट ऑर्डर किए होंगे तो यहाँ आपको शो कर जाएगा। अभी देख सकते हो कि मैंने एक ट्राइपॉड ऑर्डर किया हूँ, ये जो है मुझे पसंद नहीं आया, जो सामान मेरा जो पसंद का वो नहीं मिला, तो अभी मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो आप सभी के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिख जाता है। तो आप सभी के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखता है। तो आप सभी को नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। तो आप सभी को दिख रहा होगा return exchane ऑर्डर, तो आप सभी को इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ आप सभी के सामने कुछ ऐसा इंटरफेस दिख जाता है और यहाँ आप सभी को दो ऑप्शन दिया गया है, एक्सचेंज या return रिफंड। तो आप सभी को अगर एक्सचेंज करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कर देना है। अगर आप इसे रिफंड यानी कि return करना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो return करना चाहता हूं इस वाले ऑप्शन पर, तो मैं क्लिक कर दिया हूं। क्लिक करने के बाद यहां आप सभी को ऑप्शन मिल जाएगा कि आपका प्रोडक्ट मतलब आपको ये सामान पसंद है या नहीं है, या तो यह सामान बड़ा है या छोटा है या तो टूट फूट गया है, तो यहाँ आप सभी के साइज में दिख जाता है। तो यहाँ आप सभी को सब कुछ आपको देखने को मिल जाता है। तो देख सकते हैं दोस्तों, मैं जो है फिट ये जो है फिट इशू में है, तो मैं जो कोई भी एक प्रॉब्लम को सिलेक्ट कर लेता हूँ जो मुझे प्रॉब्लम आ रहा है। तो यहाँ से इस तरीके से सिलेक्ट करने के बाद आप सभी के सामने कुछ ऐसा इंटरफेस दिख जाता है। तो यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों, आप सभी को ढेर सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, तो आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं जो आपका मनपसंद नहीं है। तो यहाँ से इस तरीके से करने के बाद आप सभी के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिख जाता है। ऐड इमेज, आप सभी को ऐड इमेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करके गैलरी में चले जाना है और उस फोटो को ले लेना है जो आप एक्सचेंज यानी कि return करना चाहते हैं या तो एक्सचेंज करना चाहते हैं। मैं return करना चाहता हूँ तो उस वाले ऑप्शन पर मैं एक फ़ोटोज़ को ले लेता हूँ। तो चलिए दोस्तों, मैं इस तरीके से एक फ़ोटो को ही ले लेता हूँ। तो यहाँ से आप सभी को इस तरीके से इस फोटो को सिलेक्ट कर लिया हूँ। तो सिलेक्ट करने के बाद ऐड कमेंट, तो ऐड कमेंट का मतलब यह है कि आप यहाँ पर कमेंट कर सकते हैं कि सर ये जो है सामान मुझे पसंद नहीं आया, या तो फिर ये तो बड़ा हो रहा है, छोटा हो रहा है, या तो मुझे पसंद नहीं है। यहाँ आप कुछ भी बयान लिख सकते हैं। देन मैं इसे में कुछ भी नहीं लिखने वाला हूँ। यहाँ आप सभी को दिख रहा है I agree, इस वाले ऑप्शन पर टिक लगा देना। टिक लगाने के बाद सबमिट पर क्लिक कर देना है।
तो सबमिट क्लिक करने के बाद आप सभी के सामने कुछ ऐसा इंटरफेस दिख जाता है। तो आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिख जाता है। दोस्तों अभी देख सकते हो मैं कैश ऑन डिलीवरी से ये जो प्रोडक्ट है ऑर्डर किया था। तो यहाँ आपका अकाउंट नंबर, मतलब आप अपने अकाउंट नंबर को दे दीजिए। अगर आपका ये सामान return हो करने करना चाहते हैं तो अकाउंट में ही आपका ये पैसा आ जाएगा। तो यहाँ देख सकते हो मैं अकाउंट नंबर और कन्फर्म अकाउंट नंबर सब कुछ इस तरीके से ऐड कर देता हूँ। और यहाँ आपका जो भी बैंक है तो यहाँ से मैं बैंक को भी ऐड कर देता हूँ। तो इस तरीके से आप सभी को दिख रहा होगा कि मैंने इस तरीके से नाम दे दिया हूँ। आईएफएससी कोड भी आप सभी को देना है, आपका जो बैंक का आईएफएससी कोड है। तो चलिए फटाफट मैं आईएफएससी कोड को भी दे देता हूँ। तो फाइनली दोस्तों आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिख सक रहा है। दोस्तों अकाउंट नंबर मैं दे दिया हूँ और बैंक का नाम भी दे दिया हूँ, यहाँ से आईएफएससी कोड भी दे दिया हूँ। यहाँ आप सभी को नीचे दिख रहा होगा सबमिट, तो आप सभी को सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो सबमिट पर क्लिक करने के बाद आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिख रहा है। दोस्तों आप सभी का देख सकते हो कि ऑर्डर जो है वो कैंसिल हो चुका है, यानी कि आपका return हो चुका है, ये सक्सेसफुल हो चुका है। दोस्तों आप सभी को दिख रहा होगा कैंसिल return रिफंड पर आप सभी को क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिख जाता है। तो ये बहुत ही आसान तरीके से जो है कैंसिल हो चुका है। आप सभी को ऊपर दिख रहा हो return फोर कोड आप सभी को दिख रहा होगा। दोस्तों अब क्या होगा, ये जो return हो गया आपके फ़ोन में कॉल आ जाएगा दो तीन में, मतलब कल या तो फिर परसों दो दिन में कॉल आ जाएगा, आपका सामान ये लेने के लिए चला आएगा और एक सप्ते के अंदर अंदर आपके अकाउंट में ये जो इसका पैसा है, ये प्रोडक्ट यानी सामान का जो पैसा है वो आपके बैंक में बहुत ही आसान तरीके से आ जाएगा, उनमें कोई भी प्रॉब्लम की बातें नहीं है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को ये videos पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में दिए गए बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिए। दोस्तों आज की वीडियो इतनी ही, फिर मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।